Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends, जैसे आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग बिहार दरोगा की जो नई वैकेंसी वर्ष 2023 में आने वाली है उसके लिए एडुटेरिया का जो नया प्रैक्टिस बुक वॉल्यूम वन आया हुआ है उसको हम लोग कवर कर रहे हैं। और ऑलरेडी मैंने आपको सेट नंबर वन से लेकर के नाइन तक को पूरी डिटेल में कवर करा दिया था। अगर आपने इन वीडियोस को नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मैंने इन सभी का प्लेलिस्ट भी बना दिया है, आप चाहें तो चैनल पर चले जाइए, प्लेलिस्ट ओपन करके सभी वीडियोस को देख लीजिएगा। आज इस वीडियो में हम लोग सेट नंबर टेन को पूरी डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, बिहार दरोगा की अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है, घंटी का निशान है, उसको ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी बिहार दरोगा नई भर्ती 2023 से संबंधित कोई भी इम्पोर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए सेशन आज की स्टार्ट करते हैं। पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और जब सेशन समाप्त होगा तो इसे कम से कम एक ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। आज के सेशन का यानी कि सेट नंबर टेन का पहला प्रश्न पढ़ेंगे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सम्मेलनों को शिक्षित भारतीयों का वार्षिक राष्ट्रीय मेला किसने कहा था। अगर आपको आंसर पता है तो आप आंसर कमेंट में देकर के बताते चलेंगे। और लास्ट में आप सभी लोग प्लीज़ अपना अपना स्कोर ज़रूर कमेंट करके बताइए। इससे क्या होगा कि आपका जो प्रिपरेशन लेवल है उसका आइडिया लगेगा। तो स्कोर ज़रूर कमेंट करके आप लोग बताया करें। देखिए ध्यान दीजिएगा, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। लाला लाजपत राय ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सम्मेलनों को शिक्षित भारतीयों का वार्षिक राष्ट्रीय मेला कहा था। और ध्यान रखेंगे, कलकत्ता में 1920 में, कलकत्ता में 1920 में जो विशेष अधिवेशन हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, इसकी अध्यक्षता लाला लाजपत राय ने किया था। इसको भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, और पीडीएफ ऑलरेडी आपको Telegram पर दिया जा रहा है। अगर आपको पीडीएफ नहीं मिला है तो आप Telegram से जुड़िए, Telegram का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। दूसरा प्रश्न कि महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा किस आश्रम से प्रारंभ की थी। सिंपल सा क्वेश्चन है, साबरमती आश्रम से इसकी शुरुआत किया था 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से, और 6 अप्रैल 1930 को डांडी में पहुंचे और वहां पर नमक बना करके नमक कानून को तोड़ा। ठीक है, याद रखेंगे, right answer option number A हो जाएगा साबरमती से। उसके बाद देखिएगा कि डलहौजी की व्यापगत सिद्धांत किस अंतर्गत विलय किया गया प्रथम राज्य कौन सा था? तो यह राज्य जो था यह सतारा था। Option number D right answer हो जाएगा। सतारा को जो है 1848 में ब्रिटिश राज्य में विलय किया गया था। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि किस आंदोलन के दौरान प्रथम बार वंदे मातरम का व्यापक स्तर पर प्रयोग किया गया था?
राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, स्वदेशी आंदोलन। देखिए स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा कब की गई थी? डेट सहित आपको याद रखना है, 7 अगस्त 1905 को, 7 अगस्त 1905 को, ठीक है, ध्यान रखना आपको। चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि किस आयोग ने सर्वप्रथम यह सिफारिश किया कि ज़रूरतमंद लोगों को अकाल के दौरान सहायता प्रदान करना राज्य का कर्तव्य है? तो फ्रेंड्स यह स्ट्रेसी आयोग, स्ट्रेसी कमी-, कमीशन जो था इसी ने किया था। इसी कमीशन के सिफारिश पर 1883 में अकाल संहिता का निर्माण किया गया, ठीक है। और उस समय लॉर्ड लिटन था, लॉर्ड लिटन ने स्ट्रेची आयोग का गठन जो है अकाल के दौरान स्थिति की समीक्षा करने के लिए किया था लॉर्ड लिटन ने, ठीक है, याद रखना आपको। तो स्ट्रेची आयोग हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें और इन घटनाओं का सही क्रम क्या है। अब देखिए क्रिप्स मिशन, तो क्रिप्स मिशन 1942 हो जाएगा। अगस्त प्रस्ताव पूछेगा तो 1940 हो जाएगा। नेहरू रिपोर्ट पूछेगा तो 1928 हो जाएगा। वेवल योजना पूछेगा तो 1945 हो जाएगा। अब आप लोग इसको क्रम से लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए राइट आंसर इसका 3, उसके बाद 2, उसके बाद 1 और फिर 4 हो जाएगा, यानी कि देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ बी में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कन्नड़ साहित्य के त्रिरत्न में शामिल नहीं है? नहीं है। देखिए पंप, पुन, यहाँ पुन है और यहाँ रन है, इस तरह से, ठीक है। ये जो है तमिल साहित्य के त्रिरत्न है। कम्बन नहीं है, ठीक है। कम्बन जो है, कम्बन इनका जो संबंध है वो तमिल साहित्य से है, ठीक है, और ये लोग कन्नड़ साहित्य के हैं, तमिल साहित्य से। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत की राजस्व व्यवस्था के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा कर गैर मुसलमानों से लिया जाता था? तो देखिए राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए हो जाएगा और बी हो जाएगा, खराज और जजिया। खराज और जजिया, देखिए खराज जो है यह गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर है, यानी कि मुसलमानों से नहीं लिया जाता था, गैर मुसलमानों से। और जजिया कर भी जो है गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला धार्मिक कर था। यहाँ पर देखिए जकात जो है, जकात मुसलमानों से लिया जाने वाला धार्मिक कर था, तो यहाँ नहीं पूछा गया है तो ए हो जाएगा और बी हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों हो जाएगा। ऋग्वेद काल में किस नदी को सर्वाधिक पवित्र नदी माना गया है? सर्वाधिक पवित्र नदी जो है यह माना गया है सरस्वती नदी को। राइट आंसर सरस्वती हो जाएगा। हालांकि ऋग्वेद काल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी की बात करें तो यह सिंधु नदी को बताया गया है, ठीक है। ऋग्वेद में गंगा का उल्लेख एक बार है और यमुना नदी का उल्लेख 3 बार किया गया है, इसको भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 10। मेरा प्रयास रहता है कि अच्छे तरीके से डिटेल में आपको बताते चलूं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है?
तो यहाँ पर देखेंगे सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पर देखिए सामवेद विज्ञान का ज्ञान। सामवेद जो है आपको पता है भारतीय संस्कृत, भारतीय संगीत का इसको जनक माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है option number B right answer हो जाएगा, पूछा है सुमेलित नहीं है, ठीक है। सामवेद धुनों का ज्ञान है, याद रखेंगे आपको, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि मुगल सम्राट अकबर ने किस वर्ष मजहरनामा की घोषणा की थी। मजहरनामा की घोषणा, देखिए फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि इससे पहले बिहार दरोगा में जो पिछली बार 2213 पदों पर वैकेंसी आई हुई थी, वहां तक जितने भी प्रश्न बिहार दरोगा में पूछे गए हैं उनको मैंने सब्जेक्ट वाइज अलग अलग विषय का अलग अलग वीडियो में कवर कराया हुआ है। साइंस का अलग, हिस्ट्री का अलग, पॉलिटी का अलग, ज्योग्राफी का अलग। अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक सभी वीडियोज़ का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या चैनल पर चले जाइए, आप सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। देखिए मजहरनामा की घोषणा जो है अकबर ने किया था पंद्रह सौ उन्यासी में, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने रजिया के बारे में लिखा और माना कि वह अपने सभी भाइयों की तुलना में अधिक सक्षम और योग्य थी? तो यह माना है मिनहाज ए सिराज ने। Option number B right answer हो जाएगा। तबकात ए नासरी पुस्तक है, तबकात ए नासरी, इसके लेखक हैं मिनहाज ए सिराज, ठीक है, नाम याद रखना आपको। उसके बाद देखिए केंद्रीय सतर्कता आयोग का गठन किस समिति के अनुशंसा पर किया गया था? तो यह संथानम समिति है, ठीक है। उन्नीस सौ चौंसठ में, 1964 में संथानम समिति के अनुशंसा पर केंद्र सरकार के द्वारा पारित एक प्रस्ताव के द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी और भ्रष्टाचार रोकने के लिए यह एक प्रमुख संस्था है केंद्रीय सतर्कता आयोग। Option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि निम्न में से किस अधिनियम द्वारा केंद्रीय बजट को राज्य बजट से अलग किया गया था? तो यह अधिनियम भारत शासन अधिनियम 1919 है, ठीक है, जो कि वायसराय चेम्सफोर्ड के समय में आया था और इसी के द्वारा पहली बार केंद्रीय बजट को राज्य बजट से अलग कर दिया गया तथा राज्य विधानसभाओं को अपना बजट खुद बनाने का अधिकार दिया गया। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा option number C. Next question है कि निम्न में से कौन सा संवैधानिक निकाय नहीं है? संवैधानिक निकाय जो नहीं है, इसमें से ऑलरेडी मैंने ऐसा प्रश्न आया था जो बताया था कि संवैधानिक निकाय नहीं है, यानी कि गैर संवैधानिक निकाय जो है नीति आयोग है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, केंद्रीय सूचना आयोग है, केंद्रीय सतर्कता आयोग है। तो यहाँ पर देखिए केंद्रीय सूचना आयोग दिया गया है। चुनाव आयोग, इसका जिक्र संविधान में है, वित्त आयोग का है, लोकसेवा आयोग का भी है, ठीक है। Option number D right answer हो जाएगा, केंद्रीय सूचना आयोग।
निम्नलिखित में से किसे संसद की लोकलेखा समिति का मित्र, दार्शनिक और मार्गदर्शक कहा जाता है? तो यह कहा जाता है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। वर्तमान में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जो हैं ये गिरीश चंद्र मुर्मू हैं, याद रखेंगे नाम इसका। अच्छा, लोकलेखा समिति जो है, लोकलेखा समिति, लोकलेखा समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा जाता है, इसको भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। निम्न में से कौन संघीय संविधान की विशेषता नहीं है? नहीं पूछा गया है तो लिखित संविधान है, स्वतंत्र न्यायपालिका है, शक्तियों का विभाजन भी है। एकल संविधान जो है नहीं है इसकी विशेषता, option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए, विवाह, तलाक तथा न्यायालय की अवमानना उच्च न्यायालय के किस क्षेत्र अधिकार के अंतर्गत आता है? तो फ्रेंड्स यह जो आता है यह प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, option number C right answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए उसके बाद अगला प्रश्न करेंगे क्वेश्चन नंबर 19 कि राज्य विधान परिषद में कितने सदस्यों का नामांकन राज्यपाल के द्वारा किया जाता है? तो आपको पता है पहले से एक बटा छः सदस्यों का। ठीक है, एक बटा छः हो जाएगा। संविधान का एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन विधेयक किस अनुच्छेद से संबंधित है? देखिए एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन विधेयक जो है 331 जो अनुच्छेद है और अनुच्छेद 333 से संबंधित है। क्लियर है, 331 में लोकसभा और 333 में राज्यसभा, राज्य में, यानी कि अगर हम बात करें विधानसभा में नियुक्त होने वाले एंग्लो इंडियन की व्यवस्था को समाप्त किया गया था। याद रखना आपको, तो एक और दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी विशेषता आयरलैंड के संविधान से नहीं लिया गया है? नहीं लिया गया है इसमें से पूछा गया है, तो राइट आंसर इसका देखिए केंद्र द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति, इसका प्रावधान जो है यह कनाडा से लिया गया है, तो नहीं लिया गया है तो option number D right answer हो जाएगा। बाकी सभी आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। आपात उपबंध का संबंध संविधान के किस भाग से है? देखिए भाग 15 में क्या है? भाग 15 में निर्वाचन है। भाग 17 में क्या है? राजभाषा है। भाग 18 में क्या है? भाग 18 में जो है आपात उपबंध है, आर्टिकल 352 से लेकर के आर्टिकल 360 तक में। ठीक है, तो option number C right answer होगा। और भाग 20 में संविधान संशोधन की प्रक्रिया है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा कीटों से प्राप्त नहीं किया जाता है? देखिए कीटों से प्राप्त नहीं किया जाता है, यह मोती हो जाएगा। मोती जो है यह मोलस्क जाति के प्राणी के द्वारा जो है, प्राणी के द्वारा, और यहाँ कीट पूछा गया तो रेशम और शहद जो है यह कीटों के विभिन्न प्रजातियों से प्राप्त किए जाते हैं। और यहाँ जो है नहीं पूछा गया तो ऑप्शन नंबर डी मोती हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी मोती हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा सही नहीं है। अब देखिए ऑस्कर पुरस्कार उन्नीस सौ उनतीस में शुरुआत हुई थी, मैन बुकर पुरस्कार उनहत्तर, ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्नीस सौ पैंसठ, कलिंग पुरस्कार जो है ये उन्नीस सौ बावन हो जाएगा। ठीक है, कलिंग पुरस्कार जो है यह विज्ञान के क्षेत्र में पुरस्कार दिया जाता है और यह पुरस्कार यूनेस्को के द्वारा प्रदान किया जाता है। तो सही सुमेलित नहीं है तो ऑप्शन नंबर डी।
रविन्द्रनाथ टैगोर की गीतांजलि किसका संग्रह है? तो यह जो है फ्रेंड्स यह काव्य संग्रह है, कविताओं का संग्रह है, ठीक है। और 1913 में इसे नोबेल पुरस्कार दिया गया था, याद रखना आपको। निम्नलिखित में से किस शहर को भारत का शून्य मील केंद्र यानी कि जीरो माइल सेंटर के नाम से जाना जाता है? तो यह शहर नागपुर है। अगला प्रश्न है कि भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम कब अधिनियमित किया गया था? अधिनियमित किया गया था 15 जून 2005 को और 12 अक्टूबर 2005 को संपूर्ण धाराओं के साथ इसे लागू कर दिया गया था। तो इतना याद रखना, अधिनियमित 15 जून 2005 और 12 अक्टूबर 2005 को, 12 अक्टूबर 2005 को इसे संपूर्ण धाराओं के साथ लागू कर दिया गया था। देखिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों की कार्य अवधि कितनी होती है? देखिए एक अस्थायी सदस्य होते हैं और एक अस्थायी सदस्य होते हैं। अस्थायी सदस्यों की संख्या 5 है और ये 5 देश हैं अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन, ठीक है। और 10 जो होते हैं अस्थायी सदस्य होते हैं। अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल 2 वर्ष का होता है, 2 वर्ष राइट आंसर होगा इसका। बेटन कप और रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से संबंधित है, याद रखना आपको। चलिए उसके बाद 30 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है। तो महत्वपूर्ण पहलू जो है इसमें से आपका पारिस्थितिकी तंत्र का निर्वहन है, ठीक है। चलिए कौन सा इसमें से एक प्रवाल विरंजन का सबसे अधिक प्रभावी कारक है? सागरीय जल के सामान्य तापमान में वृद्धि, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सामान्य कारक पूछा गया है, सबसे अधिक प्रभावी कारक। हालांकि ये सागरीय प्रदूषण भी है, लवणता में वृद्धि भी है और रोगों और महामारियों को फैलना भी है, लेकिन यहाँ पर अधिक पूछा गया है, सबसे अधिक, तो ऑप्शन नंबर सी होगा। उसके बाद देखिए निम्न आर्द्र क्षेत्रों में किन्हें रामसर का दर्जा दिया गया है? तो देखिए वर्तमान में टोटल अगर हम बात करें तो भारत में 75 रामसर स्थल हैं, ठीक है। और बिहार का कांवर झील है, आपको याद है, जिसको कि रामसर साइट घोषित किया गया है। कांवर झील बेगूसराय में है, ध्यान रखना है। और इनमें से सभी हो जाएगा तो 1 2 3 4 इसका राइट आंसर हो जाएगा। इन सभी को रामसर का दर्जा प्राप्त है। हाल ही में भारत की पहली निजी ट्रेन सेवा की शुरुआत की गई है, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है भारत गौरव, ठीक है। भारत गौरव इसकी शुरुआत जो है कोयम्बटूर से शिरडी तक किया गया है, ठीक है। चलिए भारत गौरव इसका राइट आंसर होगा। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर बिटुमिनस कंक्रीट सड़क का निर्माण कर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो फ्रेंड्स यह एन एच फिफ्टी थ्री हो जाएगा राइट आंसर इसका, एन एच फिफ्टी थ्री, ठीक है, ध्यान रखना आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि नामसाई घोषणा पत्र का संबंध किस राज्य से है? तो नामसाई घोषणा पत्र जो है यह असम और अरुणाचल प्रदेश के लगभग 123 गांवों के विवादों को सुलझाने हेतु जो है यह घोषणा पत्र है जिस पर हस्ताक्षर किया गया है। तो राइट आंसर असम और अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ठीक है।
किस मंत्रालय द्वारा मिशन शक्ति की शुरुआत की गई है? तो यह जो मिशन है, मिशन शक्ति, इसका शुरुआत महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा महिलाओं की सुरक्षा, संरक्षा तथा सशक्तिकरण को बढ़ाने हेतु जो है किया गया है, महिला एवं बाल विकास। उसके बाद देखिए अग्निपथ रक्षा योजना के अंतर्गत कितनी अधिकतम आयु के आवेदक उम्मीदवार हो सकते हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका 21 वर्ष। ठीक है, 21 वर्ष, 17 से लेकर के 21 वर्ष तक की आयु के उम्मीदवार आवेदन के पात्र होंगे। और यहाँ पर अधिकतम आयु पूछा गया तो 21 वर्ष। भारत का पहला अमृत सरोवर किस राज्य में बनकर के तैयार हुआ है? तो देश का पहला अमृत सरोवर उत्तर प्रदेश के रामपुर में। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा। एलिजाबेथ बोर्न किस देश की नई प्रधानमंत्री बनी है? तो एलिजाबेथ एलिजाबेथ बोर्न, ठीक है, यह जो बनी है यह फ्रांस की बनी है। हाल ही में किसे प्रथम लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? प्रश्न को जरा ध्यान से पढ़ेंगे। पहला पुरस्कार है लता दीनानाथ मंगेशकर और यह जो है पहली बार दिया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। अगर डाउट है आपको तो एक बार जा कर के बुक वगैरह में देख लीजिए, गूगल पर सर्च करके देख लीजिए। चलिए, राजस्थान के नायडारा में विश्व की सबसे ऊंची भगवान शिव की प्रतिमा को स्थापित किया जा रहा है, जिसका नाम है तो स्टैचू ऑफ बिलीफ इसका नाम है। और पूछा गया था एक एग्जाम में कि स्टैचू ऑफ बिलीफ का संबंध किससे है, और भगवान शिव ऑप्शन में था। तो इस तरह से भी आप याद रखना आपको। हिंदी भाषा में एमबीबीएस कोर्स शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो फ्रेंड्स यह मध्य प्रदेश बन गया है। वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? वैश्विक शांति सूचकांक, ठीक है, इसको जारी कौन करता है? इसको जारी करता है institute for economics and peace, ठीक है। और इसमें प्रथम स्थान पर जो है आइसलैंड है, भारत का स्थान इसमें 135वां है। आइसलैंड राइट आंसर होगा इसका। वनली वन अर्थ विषय के साथ कौन सा दिवस मनाया गया 2022 में? तो यह मनाया गया विश्व, बताइए, पर्यावरण दिवस। पर्यावरण दिवस हो जाएगा 5 जून के दिन मनाया जाता है, ठीक है। चलिए, अच्छा, जल दिवस कब मनाया जाता है? तो जल दिवस 22 मार्च के दिन मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल के दिन, ठीक है। और 22 मई के दिन जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। इन सबको ध्यान रखना आपको। उसके बाद देखिए 19वां नाम शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? नाम अंग्रेजी में इसको नॉन अलाइंड मूवमेंट कहते हैं, हिंदी में गुट निरपेक्ष आंदोलन कहा जाता है। 2023 में 19वां जो वार्षिक शिखर सम्मेलन इसका हुआ था, यह कहाँ पर हुआ था? तो युगांडा में, ठीक है, युगांडा राइट आंसर हो जाएगा। जनवरी 2023 में संविधान उद्यान को स्थापित किया गया, तो ये किया गया जयपुर में।
Dada Saheb Phalke international film award में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला? अब यहाँ पर देखिए, आप यहाँ पर कंफ्यूज हो जाएंगे। ये वाला जो ऑप्शन दिया गया है और ये वाला प्रश्न जो दिया गया ये 2022 से संबंधित है। क्लियर? 2022 में जो है यहाँ पर पूछा गया है कि किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है। हालांकि 2022 नहीं लिखा है, लेकिन ऑप्शन में जो नाम दिए गए हैं 2022 वाले ही हैं। ठीक है, तो राइट आंसर शेरशाह हो जाएगा। और इंटरनेशनल अगर इसमें पूछेगा कि सर्वश्रेष्ठ फिल्म, तो ये शेरशाह हो गया। फिल्म ऑफ द ईयर पूछेगा तो पुष्पा द राइज को दिया गया था फिल्म ऑफ द ईयर. अब आइए 2023 में, 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो है ये दिया गया था द कश्मीर फाइल्स को, और फिल्म्स ऑफ द ईयर जो है यह दिया गया था आर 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 को। क्लियर हो गया ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। अक्टूबर 2022 में आए सितरंग चक्रवात तूफान का नामकरण किस देश ने किया? तो फ्रेंड्स यह किया था थाईलैंड ने। ठीक है, थाईलैंड राइट आंसर हो जाएगा। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार भारत में सर्वाधिक एफडीआई किस देश से प्राप्त हुआ है? तो ये सिंगापुर से। नंदा झील जिसे हाल ही में रामसर सूची में शामिल किया गया किस राज्य में है? तो नंदा झील जो है यह गोवा में है। ठीक है, गोवा राइट आंसर हो जाएगा इसका। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि सितंबर 2022 में भारत ने किस देश के साथ शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग हेतु समझौता किया है? तो फ्रेंड्स ये किया है यूएई के साथ। ठीक है, यूएई के साथ किया है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे 52 नंबर कि भारत का दूसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय जलमार्ग कौन सा है? तो ये जलमार्ग एन डब्ल्यू फोर है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए एन डब्ल्यू वन जो है ये सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग है। भारतमाला परियोजना की घोषणा कब की गई थी? तो यह 2017 में की गई थी, 2017 25 अक्टूबर 2017 को। ठीक है, भारतमाला परियोजना की घोषणा जो है की गई थी। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे कि भारत की, भारत में सबसे ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? तो यह चोलामू झील है, यह सिक्किम में है। कहाँ पर है? सिक्किम में है चोलामू झील। पाकिस्तान की सीमा किस राज्य के साथ सबसे ज़्यादा लंबी लगी है? तो यह राज्य राजस्थान है, राज्य राजस्थान हो जाएगा। उसके बाद देखिए अटाकामा जो रेगिस्तान है यह कहाँ पर है? तो अटाकामा चिली में है, उत्तरी चिली में। अब देखिए सारा चिली ही दिया गया, तो उत्तरी चिली भी अब आपको यह ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए मगारी तथा हिंद किसकी सहायक नदी है? तो मगारी, हिंद, वर्धा ये सभी जो है यह कावेरी की सहायक नदी है। तुंगभद्रा भी कावेरी की ही सहायक नदी है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका कावेरी। ठीक है, कावेरी राइट आंसर हो जाएगा। उत्तरी अंडमान की सबसे ऊंची चोटी, सिंपल सा क्वेश्चन, सैडल पीक है, तो सैडल पीक हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, चावल उत्पादन में भारत का कौन सा राज्य प्रथम स्थान रखता है? तो पश्चिम बंगाल हो जाएगा। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार अगर बात करें, ठीक है, तो ये आपका पश्चिम बंगाल हो जाएगा। उसके बाद देखिए भारत का कौन सा राज्य 100% विद्युतीकरण रेलवे नेटवर्क वाला पहला राज्य बन गया है?
तो फ्रेंड्स यह हरियाणा बन गया है। कौन सा? हरियाणा बन गया है, ध्यान रखना आपको। उसके बाद हाल ही में सारा थॉमस का निधन हो गया, उनका संबंध था, सारा थॉमस का संबंध जो था ये लेखिका थी, लेखक थी, याद रखना है, ठीक है। चलिए, तो ये लेखक थी। उसके बाद देखिए वार एंड वुमेन पुस्तक के लेखक कौन है? वार एंड वुमेन पुस्तक के लेखक जो है ये एम ए हसन है, M A Hasan right answer हो जाएगा, क्लियर। चलो उसके बाद देखिएगा कि एफ इंडेक्स, अब इस नाम में ही है अफ्रीका इंडिया, ठीक है। एक्सरसाइज 2023 सैन्य अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह अफ्रीका और दक्षिण अफ्रीका और इंडिया के बीच का जो है ये युद्धाभ्यास है और पुणे में इसका आयोजन किया गया, पुणे हो जाएगा। विश्व कविता दिवस यानी कि वर्ल्ड पोएट्री डे कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड पोएट्री डे विश्व कविता दिवस 21 मार्च के दिन मनाया जाता है। I Q year report के अनुसार भारत का स्थान प्रदूषित देशों में कौन सा है? तो भारत का स्थान जो है दुनिया में आठवां है। सबसे पहले चार आता है, चार कंट्री, ठीक है, याद रखना है, आठवां हो जाएगा। उसके बाद चलिए ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत का संबंध कौन सा कथन सही है? ऊर्जा का न तो निर्माण किया जा सकता है और न ही उसका विनाश होता है, मतलब उसको नष्ट किया जा सकता है। Option number D right answer हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि एक समान वेग से चलती किसी वस्तु का त्वरण कैसा होगा? तो शून्य होगा। जब एक समान चल रही है, वेग में परिवर्तन ही नहीं है तो एक्सेलरेशन जीरो होगा। एक्सेलरेशन होता क्या है? किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। त्वरण का यूनिट होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, याद रखना आपको, शून्य राइट आंसर हो जाएगा। जब कार एक मोड़ लेती है तो कौन सा बल जो हमें बाहर की ओर धक्का देता है? जब टर्निंग पर मुड़ते हैं तो बाहर की तरफ हम झुक जाते हैं, ठीक है, इसका नाम है अपकेंद्री बल, ठीक है, राइट आंसर इसका हो जाएगा अपकेंद्री बल, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोरोसिलिकेट ग्लास बर्तन का माइक्रोवेव ओवन में प्रयोग किया जाता है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है कि यह अत्यधिक ऊष्मा प्रतिरोधी होती है, ठीक है, अत्यधिक ऊष्मा प्रतिरोधी होती है। उसके बाद देखिए किसी विस्फोट के कारण समुद्र के तल पर बनने वाली लहरें कैसी होती हैं? ये अनुदैर्ध्य होती हैं। कैसी होती हैं? अनुदैर्ध्य होती हैं, ठीक है। चलिए, और समुद्र के सतह पर बनने वाली लहर अनुप्रस्थ होती है, ध्यान रखना, विस्फोट के कारण अनुदैर्ध्य होगा और सतह पर, समुद्र के सतह पर बनने वाली लहर अनुप्रस्थ होती है। बादलों के गर्जन के दौरान किस प्रकार का ऊर्जा स्थानांतरण होता है? तो यह गतिज ऊर्जा प्रकाश और ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित होती है, ठीक है। बादलों की गतिज ऊर्जा बादलों के टकराने के कारण उत्पन्न ध्वनि ऊर्जा और फिर प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा गतिज, प्रकाश और ध्वनि ऊर्जा। निम्नलिखित में से कौन सा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के बारे में सत्य नहीं है?
तो देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो है इसमें पूछा गया कि सत्य नहीं है, तो ध्रुवीकरण नहीं किया जा सकता है, ध्रुवीकरण नहीं किया जा सकता है, यह सत्य नहीं है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स इसकी क्षमता को बदला जा सकता है, इनके पोलों में विभिन्नता भी होती है। चलो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि धातुओं का वह गुण जिसके कारण उसे तार के रूप में ढाला जा सकता है उसको कहते हैं तन्यता, डक्टाइल। ठीक है, तन्यता कहते हैं, तन्यता राइट आंसर हो जाएगा। और पतली चादर जो पीट पीट कर बनाया जाता है उसे कहते हैं आघात वर्धनीयता, इसको भी ध्यान रखना है। चलिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये रिएक्शन है और इसमें पूछा गया कि एच टू ओ टू किसके रूप में कार्य करता है, तो एच टू ओ टू जो है हाइड्रोजन परऑक्साइड इसको कहते हैं। ठीक है, और यह एक अपचायक है, तो आपका right answer option number D हो जाएगा। सेवेंटी फाइव नंबर देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है गलत है इसमें से, तो इसमें से गलत कथन है सोडियम हाइड्रोक्साइड की क्षारीय प्रकृति सोडियम आयनों की उपस्थिति के कारण होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिट्टी की अम्लीय प्रकृति निम्नलिखित में से किसकी सांद्रता द्वारा दर्शाई जाती है, तो हाइड्रोजन की उच्च सांद्रता के द्वारा दर्शाई जाती है। ठीक है, तो ये आपका हाइड्रोजन हो जाएगा। जिस मृदा का पीएच 6.5 से यानी 6.5 से कम होता है उसे अम्लीय मृदा कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी एक रासायनिक अभिक्रिया नहीं है? रासायनिक अभिक्रिया जो है पानी का भाप बनना, पानी का भाप में रूपांतरण, ये रासायनिक नहीं है। ठीक है, ये भौतिक जो है अभिक्रिया है, बाकी सभी रासायनिक है। निम्न में से कौन सा एसिड कार बैटरी में प्रयोग किया जाता है? तो इसका नाम है H two S O four, H two S O four. अब आप समझ गए होंगे कि यह सल्फ्यूरिक एसिड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वेत फास्फोरस अंधेरे में किस कारण दीप्त होता है? तो मंद ऑक्सीकरण के कारण, मंद ऑक्सीकरण राइट आंसर हो जाएगा इसका, मंद ऑक्सीकरण। उसके बाद देखिएगा कि लिक्विड पेट्रोलियम गैस एलपीजी के घटकों में निम्न में से कौन शामिल है? तो एलपीजी में जो है शामिल कौन सा है यह पूछा गया है, तो इसमें प्रोपेन, ब्यूटेन और ब्यूटालिन हो जाएगा। ठीक है, एलपीजी में प्रमुख घटन घटक जो है प्रोपेन है, प्रोपिलीन है, तो आपका ये option number D right answer हो जाएगा, ब्यूटालिन। उसके बाद चलिए कि संक्षारण की समस्या को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका प्रयोग लाया जाता है? तो यह जो तरीका है, यह तरीका कौन सा है? तो यह तरीका जो है फ्रेंड्स, यह आपका पेंटिंग है, गैल्वेनाइजेशन है, गैल्वेनीकरण, उसके बाद आपका एनोडीकरण है और मिश्र धातु का निर्माण है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा, एक दो तीन पाँच। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि मसूड़ों में रक्तस्राव, दांतों का गिरना, अस्थियों का भंगुर होना, घाव भरने में देरी किस विटामिन की कमी से होता है? तो आपको पता है कि यह विटामिन सी है। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। चलो उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किस प्राकृतिक पदार्थ पे लौह विद्यमान होता है? तो लौह जो होता है यह मायोग्लोबिन में होता है, ठीक है, मायोग्लोबिन में होता है, ध्यान रखेंगे। क्लोरोफिल में मैग्नीशियम होता है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सरीसृप वर्ग का जंतु नहीं है? तो यहाँ पर देखेंगे तो ऑस्ट्रिच नहीं है, ऑस्ट्रिच नहीं है, ध्यान रखेंगे। ऑस्ट्रिच जो है यह पक्षी वर्ग में आता है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और इसमें से कौन सा सही है। हमारे दंत क्षय हेतु अम्ल जिम्मेदार होते हैं, बिल्कुल सही है। दांतों के मध्य फंसे खाद्य पदार्थ अम्ल निर्मोचित करने में सहायक होते हैं, ये भी सही है। तो एक और दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। एम्फीसाइमा निम्नलिखित में से किसे प्रभावित करता है? एम्फीसाइमा जो है यह जो है धुआं से होता है। एम्फीसाइमा सबसे अधिक मामले सिगरेट पीने वाले जो लोग हैं उनमें होता है, या फिर जो वायु प्रदूषित क्षेत्र में रहते हैं उनमें होता है। और फेफड़ा इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? आप देखते हैं इसको बता देंगे। ऑप्शन नंबर ए आयोडीन 123, इसका इस्तेमाल जो है इसका इस्तेमाल मस्तिष्क की इमेजिंग में किया जाता है। तो मोतियाबिंद का उपचार गलत दिया गया है, तो option number A right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है? तो आपको पता है फ्रेंड्स कि आलू जो होता है यह तना होता है, बाकी सभी जड़ हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक यौगिक तंबाकू के धुएं में पाया जाता है? तंबाकू के धुआं में पाया जाता है निकोटिन, कार्बन मोनोऑक्साइड और साइनाइड, यानी कि एक दो तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चले अगला प्रश्न है कि किसी वायरस के उत्परिवर्तन यानी कि म्यूटेशन किस कारण होता है? तो यह होता है इसके अनुवांशिक द्रव्य में परिवर्तन के कारण। तो राइट आंसर इसका अनुवांशिक द्रव्य में परिवर्तन के कारण, म्यूटेशन आपने सुना होगा। चलो उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसने घाटा वित्तीयन की के विचार की सबसे पहले चर्चा किया था? तो यह है जॉन मेनार्ड केन्स ने, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसे विदेशी प्रत्यक्ष निवेश के रूप में समझा जाएगा? तो यह समझा जाएगा भारत में शैक्षिक संस्था स्थापित करने वाली कोई विदेशी तत्व, ऑप्शन नंबर डी। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा कि अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की विशेषता निम्न में से कौन सी है? तो अल्प विकसित पूछा गया है, तो यहाँ पर देखेंगे कि प्रति व्यक्ति निम्न आय और आपका हो जाएगा इसमें से प्रारंभिक क्षेत्र में अधिक कार्यबल, तो एक और चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक और चार। चलो उसके बाद देखिए भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन विकास परिसंघ यानी कि ट्राइफेड का गठन कब किया गया था? ट्राइफेड का गठन जो है उन्नीस सौ सतासी में किया गया था, 1987 में। भारतीय औद्योगिक वित्त नगर वित्त निगम आईएफसीआई का द्वारा ऋण उपबंध करवाता है, तो यह जो करवाता है फ्रेंड्स, यह करवाता है निजी क्षेत्र के उद्यमों के लिए और आपका सरकारी क्षेत्र के उद्यमों के लिए। तो ए और बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इन पंचानवे प्रश्नों में से आप लोग अपना स्कोर बता दीजिए, तब तक मैं आपको क्या करता हूँ, मैथ और रीजनिंग का आंसर फटाफट बता देता हूँ। वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा साथ साथ। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा 96 का, तो इनमें से कोई नहीं होगा। क्यों? तो क्योंकि इसका आंसर जो आएगा वो इतना आएगा, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि 97 का करेक्ट आंसर 216 रुपया हो जाएगा। 98 का जो करेक्ट आंसर है ये आपका कितना हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। 99 का करेक्ट आंसर होगा 50 मीटर और 100 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये आपका 704 वर्ग सेंटीमीटर होगा।